हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि google adsense pin को अप्लाई कैसे करते हैं और दोस्तों हमें google adsense pin को अप्लाई क्यों करना पड़ता है। क्योंकि दोस्तों जब तक आप अपने गूगल एडसेंस को पिन डाल के वहां पे वेरीफाई नहीं कर लेते हो, आपको वहां पे बैंक डिटेल डालने का ऑप्शन नहीं आएगा। अगर वहां पे दोस्तों आप अपने बैंक की डिटेल ही नहीं डाल पाओगे तो जो आपकी पेमेंट है, जो आपने अर्निंग की है यूट्यूब से, वो आपके अकाउंट तक नहीं आ पाएगा। दोस्तों google adsense pin apply करने से पहले दोस्तों आपको गूगल Identity Verification करनी होती है और गूगल Identity Verification करने का भी एक क्राइटेरिया है। जब आपके चैनल पे दस डॉलर कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आपके यूट्यूब की तरफ से एक मेल आएगा और उस मेल में दोस्तों लिखा हुआ कि आपको किन किन डॉक्यूमेंट से आप अपने एडसेंस को वेरीफाई कर सकते हो। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को पूरी डिटेल में बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने गूगल एडसेंस को वेरीफाई करोगे और वेरीफाई करने के बाद कैसे आप अपने google adsense pin के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना, चैनल पर नहीं हो तो Subscribe जरूर कर लेना, मैं यूट्यूब रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूं। दोस्तों जैसे आपके चैनल पे दस डॉलर कंप्लीट हो जाएगा, यूट्यूब की तरफ से कुछ इस तरह का मेल आएगा और इस मेल में दोस्तों लिखा हुआ है you need to verify your identity. मतलब गूगल एडसेंस आपको मेल कर देगी जैसे आपके चैनल पे दस डॉलर कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी Identity Verification करनी है। Identity Verification करने से पहले दोस्तों यहाँ पे नीचे आपको तीन चार पॉइंट लिखे हुए हैं, उसको पढ़ना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि अगर आप इस चीज़ को नहीं पढ़ते हो तो आप अपने Identity Verification को फेल कर दोगे और यहाँ पे दोस्तों आपको बार बार मौका नहीं मिलेगा, दो से तीन बार ही मौका मिलता है। उसके बाद दोस्तों वहाँ पे जो एक एक्शन बटन होता है वो आपका वहाँ से हट जाएगा। यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है कि आप जिस भी डॉक्यूमेंट से अपना Identity Verification करना चाहते हो उसको अगर आप फोटो कैप्चर करते हो तो जो उसका चारों कोना होता है, चारों के चारों कोना देखना चाहिए, ना कि कोई एक कोना को आप क्रॉप करके अपलोड कर रहे हो तो वहाँ पे आपका Identity Verification फेल हो जाएगा। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। जब भी दोस्तों आप फोटो कैप्चर करें तो आपको फ्लैश लाइट या कुछ रिफ्लेक्शन वगैरह नहीं दिखना चाहिए उस डॉक्यूमेंट के ऊपर, ताकि जो भी मतलब उसमें डिटेल है पढ़ने में या आपकी फोटो पे कुछ ऐसा रिफ्लेक्शन आ जाए उसके वजह से भी आपका Identity Verification फेल हो जाएगा। दोस्तों मेरे पास एक मार्च को गूगल एडसेंस की तरफ से एक मेल आई थी जिसमें कि मुझे लिखा हुआ था कि आपको Identity Verification करनी है और मैंने दोस्तों दो तारीख को अपनी Identity Verification के लिए अप्लाई कर दिया था। दो तारीख को दोस्तों अप्लाई करने के बाद मेरे पास तीन तारीख को फिर से एक मेल आती है और उस मेल में लिखा हुआ है कि Identity Verification सक्सेसफुल। मतलब अगर आज आप अपने Identity Verification के लिए प्रोसेस करते हो तो आपका अगले दिन हंड्रेड परसेंट आपका वो सक्सेसफुल हो जाएगा। जैसे आपका Identity Verification सक्सेसफुल हो जाता है उसके बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना होता है, google adsense pin के लिए ऑटोमेटिक वहां पे अप्लाई हो जाता है। दोस्तों जब भी आप अपने गूगल Identity Verification करो वहां पे आप जो भी एड्रेस फिल कर रहे हो वो आपको प्रॉपर एड्रेस फिल करना है, क्योंकि आपके उसी एड्रेस पे आपका google adsense pin आता है। और आप दोस्तों एड्रेस में अपना मोबाइल नंबर जरूर डाल देना ताकि जो भी पोस्टमैन आपका AdSense PIN लेके आए वो आपको एक बार कॉल कर ले। कई बार दोस्तों क्या होता है कि जो पोस्टमैन है उसको एड्रेस ढूंढने में दिक्कत होती है। अगर आप सिटी में रहते हो तो आसानी से ढूंढ लेता है, अगर आप देहात या गाँव वगैरह में रहते हो तो वहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर जरूर डाल देना है ताकि वो आने से पहले आपको एक बार कॉल कर ले कि मैं आपका google adsense pin लेके आ रहा हूँ। क्योंकि दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, अगर आप एक यूट्यूबर हो तो आपको इस चीज़ को पता होगा कि कितनी मेहनत करने के बाद दोस्तों हमारे चैनल पे दस डॉलर कंप्लीट कर पाते हैं और हम अपने google adsense pin के लिए अप्लाई कर पाते हैं। तीन अप्रैल को ही मेरे पास एक और मेल आता है और उसमें दोस्तों लिखा हुआ है action required verify your payment address in AdSense, मतलब कि ये ऑटोमेटिक दोस्तों गूगल AdSense PIN के लिए अप्लाई हो जाता है। आपका Identity Verification सक्सेसफुल जैसे हो जाएगा वो ऑटो मोड पे दोस्तों AdSense PIN के लिए अप्लाई हो जाता है। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है। 15 से 20 दिन का टाइम लग सकता है, डिपेंड करता है आपकी सिटी पे आप कहाँ रहते हो। अगर आप मेन सिटी में रहते हो तो वहाँ पे आपको 7 से 10 दिन के अंदर आ जाएगा। अगर आप गांव या देहात वगैरह में रहते हो तो वहाँ पे दोस्तों 15 से 20 दिन का टाइम आपको लग सकता है। अगर दोस्तों 25 दिन के अंदर आपका AdSense PIN नहीं आता है तो आपको वहाँ पे दोबारा अप्लाई करने का ऑप्शन मिलेगा। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने गूगल AdSense PIN को अप्लाई कर सकते हो। आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना और कमेंट करके जरूर बताना कि दोस्तों वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।